क्या आपने कभी सोचा है कि बिन आँखों के दुनिया कैसी होगी दिन का उजाला रात का अंधेरा शायद एक जैसा होगा जीहा बिन आँखों के दुनिया की सारी खुबसूरती पेकार है कुछ भी नहीं है नमस्कार मैं अर्पिता दूरदर्शन बिहार के इस खास कारिकरम में आप सभी दर्शकों का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ दर्श को आँखे हमारी बेशकीमती है शायद इसी लिए नेत्रदान को महादान कहा जाता है आपने भी नेत्रदान के बारे में सुना होगा लेकिन फिर भी आपके मन में सवाल होगा कि भला मरने के बाद कोई व्यक्ति अपनी आँखों का दान कैसे कर सकता है इसकी पूरी प्रक्रिया क्या है? तो इसी सवाल को जानने के लिए आज हम पहुँचे हैं PMCH यानि की पत्ना, मेडिकल, कॉलेज एंड हॉस्पिटल तो दर्श को चली आपको सीधे ले चलते हैं नेत्र विभाक की ओर जहां पर हम डॉक्र साहब से जानेंगे कि आखिर नेत्र दान के पूरी प्रक्रिया क्या है? आप सब को करना क्या है? तो इस वक्त हमारे साथ बादशीत के लिए मौजूद है PMCH के नेत्र विभाक के विभागा अध्याक्ष डॉक्टर नागेश्वर शर्माजी डॉक्टर साहब आपका हमारे कारिक्र में बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर साहब जैसा कि हम सभी जानते हैं कि 25 अगस्त से लेकर 8 सितंबर तक नेत्रदान पक्वाडा मनाया जा रहा है हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग नेत्रदान करें हम लोगों को जागरू करना चाहते हैं तो सबसे पहले मेरा सवाल आपसे यही है, कि नेतरदान एक आसान प्रक्रिया है, तो ग्यादी कोई व्यक्ति नेतरदान करना चाहता है, तो सबसे पहले उसे क्या करना चाहिए? आजादी के अमरित महातसवाप के सुबसर पर हम लोग के पूरे भारत में 25 अगस्त से 8 सितंबर तक नेतरदान पक्वारा मनाया जाता है, इसे इस सुबसर पर हम लोग दूरदर्शन के सभी दर्शकों का अभिवादन करता हूँ, और मेडम के दौरा पूछे गए परसन, जिन्होंने लिखा है कि नेतरदान जदी कोई करना चाहते हैं, तो उनको क्या प्रक्रिया अपनानी परती है, इसके बारे मैं मैं कहाना चाहता हूँ, कि भारत सरकार के द्वारा और बिहार सरकार के द्वारा करीव करीव सभी medical college में i-bank की अस्थापना हुई है उसमें एक तरह का form आता है जो आदमी सपत पत्र लेते हैं कि मेरे मिर्टु के वाद मेरी आँख मेरे परिजान i-bank को डोनेट कर देंगे और जिस्से की कम से कम 3-4 आदमियों के आँख की रोशनी आएगी उनके जीवन में हरियाली बनी रहेगी डॉक्टर साब ये तो बाद हुई शपत पत्र की माली जीए कि किसी के घर में किसी शक्स की मौत हो जाती है उसके परिजन चाहते हैं कि हम उसका नेतरदान कर दें तो उसके लिए फौरी तोर पर परिजन क्या करें ये लेकि माँ ये सभी दूरदर्सन के सभी दरसकों को ये बताना चाहता हूँ कि जदी किनी के परिजन का अक्समात मिर्टू हो जाती है तो हम लोग के PMCH में iBank फुल फलेजेट काम कर रहा है वहां का दो नमर सभी जगह पर दिया गया है आप iBank में फोन करकरके जानकारी ले सकते हैं और जदी आपके घर में किसी इस तरह की किनी की मौत हो गई है और आपके परिजन चाहते हैं कि उनका नेतरदान करें तो हम लोग के यहां एक team 2400 गंटा तयार रहती है जो आपके घर पर जाकर करके कॉर्णिया का जो हम लोग नेतरदान करते हैं उनका रिटीवल करकरके पूरे team जाएंगे और वहां से रिटीवल करकरके मेरे आई बैंक में आकरके जमा कर देंगे डॉक्टर सहाब मेरा एक और खास सवाल ये है कि मा लीजे कि उन्होंने कॉल कर दिया और यहां से कोई टीम पहुंसती है आँख लेले के लिए लेकिन कई बार क्या होता है कि पड़िजन समझ नहीं पाते कि इस दोरान जिस व्यक्ति की मृत्ति हुए उसे किस प्रकार रखा जाए किस तरह से उसकी आँख को सुरक्षित रखा जाए तो इस बारे में बताईए इस तरह में मैं दर्सकों से अनुरोद करता हूँ कि मिर्तु के पश्चात नियम है कि एक घंटा से छे घंटा के अंदर तक हम लोग रिटीवल आँख का कर लें तो जदी इस तरह की बात हो तो आई बैंक में आप ख़वर करें हम लोग की टीम यहां तयार रहती है जो आपके दिये गए पता पर पहुंचेगी तब तक आपको यह व्यवस्था करना है कि मरे हुए आदमी का आँख आप बंद कर दे और कोसिस करें कि वहाँ पंखा वे गएरा नहीं चले यही आप चलवा सकते हैं जिससे उसका आँख जो है उसके नहीं इसलिए सबसे प्राइविटी है कि उसके आँख को आप लोग ढग दिया करें उनके पलग को बंद कर दिया करें और तब तक मेरी टीम पहुंच जाएगी वह अपना आगे की प्रक्रिया करेगी बहुत छोटी सी प्रक्रिया है आँख रिटीवल का वह अलग हमारी टीम में एक्सपर्ट डॉक्टर रहते हैं कॉंसेलर रहते हैं वह अलग सब जाकर के इसमें आपकी मदद करेंगे और इटीवल करने के बाद एक कैप लगा दिया जाता है जिसे पता नहीं चलता है कि उसका आँख निकाला गया है कि नहीं और उसके बाद उनकी अंतिम संस्कार विगर की प्रक्रिया पराप्रारम कर सकता है तो बिलकुल डॉक्टर साब जोसा कि आपने बताया है कि छे घंटे के भीतर ही नेत्रदान करना है इसलिए वो जो छे घंटे होते उस दोराद जो है जो मृत्य व्यक्ति है उसकी आँको सुरक्षित परिवार बाले रखे तब ही नेत्रदान हो सकता है ठीक है डॉक्टर साब अगला सवाल लेती हूँ मेरा अगला सवाल यह है कि वैसे तो हर कोई सामान्य व्यक्ति नेत्रदान कर सकता है ठीकिन कई बिमारियां ऐसी होती है जिसमें कहा जाता है कि नेत्रदान करना सही नहीं माना जाता है तो ऐसी कौन-कौन से बीमारिया है जिनसे यौदि कोई ग्रसित है तो वो नेतरदान नहीं कर सकता है जैसा कि मेडम अरफिता ने Question पूछा है कि कौन-कौन ऐसे बेखती है जो नेतरदान कर सकते हैं इसमें यह देखना है कि हम लोग यह जानते हैं जदी HIV पेसेंट हो या कैंसर से गरसित पेसेंट हो तो हम लोग नेतरदान एववाइट करते हैं लेकिन आजकल ये बताया गया है कि रिसेंट जो मेरा लिटेचर आया है उसमें बताया गया है कि जदी HIV से गरसित कोई पेसेंट है, तो हम उनके आँख को HIV वाले पेसेंट में हम लोग परतियार उपन कर सकते हैं. ये एक बहुत बरी बात है, जैसा पहले हम लोग नहीं करते थे, लेकिन नॉर्मल आदमी में हम लोग नहीं करेंगे, लेकिन जदी HIV का पेसेंट बहुत पहले से नौन है, तो हम लोग पोसिस करेंगे कि जदी उसका आँख हम लोग निकालें, तो HIV पेसेंट को ही लगाएं. और वैसे जेनरली हम लोग जो आँख निकालते हैं, तो किसी भी आदमी को हम लोग लगा सकते हैं, जदी उसमें कोई खास इस तरह की डीजीज नहीं हो. डॉक्टर साब, अकसर हम सुनते हैं, कि यदि किसी व्यक्ति को चश्मा लगा हुआ है, तो लोग कहते हैं कि तुम्हारी आँखे स्वस्त नहीं है, तुम नेतरदान नहीं कर सकते हैं. तो ये भ्रांती जो फैली हुई है, इसको मिटाईए, और लोगों को बताईए कि किस तरीके से वो स्वस्त है, उनकी आँखे स्वस्त हैं और वो नेतरदान कर सकते हैं. उसे आदमी जो चश्मा के हैं, उसको नेतरदान करने में कोई परेशानी नहीं होती है. परेशानी केवल एक ही चीज के हुए, जो हमने पहले कहा है, कि बीमारी HIV नहीं हो, कैंसर नहीं हो. नहीं तो हम लोग मानते हैं, कि या तो चस्मा पहने, या किसी तरह का कोई ओपरेशन करके लेंस लगाया हुआ हुआ है. केवल हम लोग यही देखते हैं, कि आँख का एक बाहरी परत है, जिसको हम लोग कॉर्णिया कहते हैं, वह एक्चलूई ट्रांस्पेरेंट होता है, मतलब इस पार से उस पार देखने की वेवस्था रहती है उसमें, तो वह मेरा हेल्दी रहे. जदी किसी भी पेसेंट का, किसी भी मृत आदमी का, जदी कॉर्णिया हेल्दी रहे, तो उसको हम लोग नेतरदान करने के लिए अग्रेसारी कर सकते हैं, कि वह नेतरदान कर सकता है, उसकी आँख खराब नहीं मानी जाती है. भले वह चस्मा ही क्यों नहीं पेहने? डॉक्टर सहाब, किस आयू से, किस आयू तक के लोगों की मृत्यू की बाद, उनकी जो नेतर है, उनको दान किया जा सकता है? इस बारे में थोड़ा बताईए आब. जहां तक एज का सवाल है, कोई भी आदमी किसी एज का, मरनो प्रांध, आँखदान कर सकते हैं. क्यांकि हम लोग का जो आँखदान की प्रकिरिया है, इसमें बहुत भरांतिया है, बहुत आदमी कहते हैं, नेतरदान मतलब पूरे नेतर कादान. जबकि ऐसा नहीं होता है. नेतरदान का हम लोग जो आँख में आप लोग सामने में पुतली देखते हैं उसी पोर्सन का हम लोग क्या कते हैं जिसको हम लोग कॉर्णिया कहते हैं उसी को हम लोग ट्रांस्प्लांट करते हैं जिसका दो-तीन नाम है उसको या तो हम लोग किराटो प्लास्टी करते हैं, कॉर्णियल गराफ करते हैं, या कॉर्णियल ट्रांस्प्लांट के नाम से जानते हैं, इसमें एज का कोई लिमिटेशन नहीं है, कोई भी व्यक्ति मरने के उपरान, चाहे किसी भी एज का हो, अपने आँख नेतरदान कर स चाहता है, और नेतरदान कर देता है, तो उसके बाद, उसके नेतर से कितने लोगों के जिंदगी में रोश्नी आती हैं, ये आप जानते हैं, कि मेडम ने बहुत अच्छा कुछा है, कि नेतरदान के पश्चात, कितने आदमी उसे बेनिफीट उठा सकते हैं, तो एक्शली करते हैं, उसमें 4-5 लेयर होते हैं, कभी-कभी ऐसा होता है, कि किसी आदमी का एक आध लेयर ही खड़ाब हो, तो हम लोग मैक्सिमाम 4-5 आदमी तक का बेनिफीट कर सकते हैं, 4-5 आदमी के अंधे आदमी के जीवन में हम लोग उजाला ला सकते हैं, जो एक बहुत ही बरी और आदमी को इसमें एक awareness होना चाहिए, जागरूपता होना चाहिए सभी आदमी में, कि हम लोग नेतरदान करें, और कम से कम चार परिवारों जो अंधे में जी रहे हैं, उनको हम लोग दुनिया दिखाने का काम करें, उनके जीवन में परकास लावें. बिल्कुल, तो आप यदी नेतरदान करते हैं, तो किसे के जिन्दगी खोशाल कर सकते हैं, किसी परिवार को आप खुशियां दे सकते हैं. डॉक्टर सहाब, बहुत सारे ऐसे वर्ग के लोग हैं, जो शायद डरते हैं खर्च करने से, जिनके आर्थिक स्थिती शायद उतनी ठीक नहीं है. तो ऐसे लोगों को बताईए कि नेतरदान कितना निशुल्ख है, और यदि वो इसे करते हैं, तो इससे उनके जीवन में क्या कुछ सकरात्मकता आती हैं? भारत सरकार या बिहार सरकार के द्वारा जो भी नेतरद्र बैंक संचालित है, वो फ्री आपकेष्ट है. मुफ्थ में सब चीज का उलाज भी होता है, और उसमें जो भी परत्यारोपन की प्रकृरिया या रिट्रोहिल की प्रकृरिया है, सभी बिल्कुल मुफ्थ है. इस किसी भी व्यक्ति को कोई भी सुल्क हम लोग के सरकारी अस्पताल में नहीं देना पड़ता है ये बिलकुल मुफ्थ है इसलिए करके आदमी को इसमें जागरूख के आगे आना चाहिए और अपने परिवार वाले को कॉंसेल करना चाहिए कि आप नेतरदान करें तो दर्शको आपने देखा कि डॉक्टर साहब ने कितने ही बढ़िया तरीके से बताया कि नेतरदान करना कितना बहतरीन काम होता है इससे आपको शांती मिलते हैं सुकून मिलता है क्योंकि आप किसी की जीवन में रोशनी लेकर आते हैं डॉक्टर साहब हमने नेतरदान के ब जैसे कि मोतियाविंद और इसे में है काला मोतियाविंद तो इन दोनों के बारे में विश्टार से बताईए जैशा की दर्सक गण को पता होगा कि मोतियाविंद चुकि ऐसा सब्ध है जिसको हम लोग उजला मोतियाविंद भी कहते हैं इसमें बहुत सारे परिवार वाले अप्जाट होते हैं, कुछ एक्वाइड होते हैं, जो हम लोग जीवर में ज़ीस ज़ी एज भरता है, उसके तरफ से हम लोग को आता है, किसी बीमारी के कारण हो सकता है, या एक मुतियाबिंद होता है, सेनायल, जो एज के साथ होता है, किसी का उमर 40-50 वश्षए सुरू होत किसी को 70-80 में पक जाता है तो जब मोतियावींद पक जाए तो यह साधरन बात है इसमें घवरानी की जवरत नहीं है आपके निकरतब अस्पताल में इसकी वेवस्था है कि मोतियावींद को निकाल करके इसको हम लोग रिवर्सिवल ब्लाइंडेस के रूप में जानते हैं य कि आदमी अंधा हो गया ठीक है उसको रोषनी नहीं है लेकि उसको एक छोटी सी ऑपरेशन करके उनका रोषनी हम लोटा सकते हैं जिसको हम लोग लेंस परतियारोपन के द्वारा जैसे मोतियावींद को हटा करके वहां उसके जगह पर हम लोग लेंस का परतियारोपन कर द जिसके बारे में आदमी को कंसस रहना चाहिए, यह तो या तो genetically होता है, कि आदमी बर्थ से काला मुतियाविंद हो सकता है, या in the life में जीवर्ण में कभी भी हो सकता है, और खास करके बहुत आदमी डरते हैं कि मोतियाविन जदी हमको हुआ है उजला मोतियाविन कहीं उसका कनवर्शन काला मोतियाविन में तो नहीं हो जाए तो ये भी धियान रखना चाहिए कि जदी उजला मोतियाविन को जो नॉर्मल मोतियाविन है जदी आप सही समय पर उसक तोरो के आँख में तूवह जादे नहीं हो बीच-बीच में डॉक्टर से दिखाये कि कहीं मोतयावींद मुतयावींद के रूप में तो नहीं परिवर्तित हो रहा है कि डॉकर साथे उनकी रूषंदे ने के बारा कि रूट साहब एक और बिमारी है computer vision syndrome और साथे साथ एक और है color blindness तो ये दोनों बीमारिया किस तरीके से हमारी जो आखों की रोष्णियों से प्रभावित करती है और इसका इलाज बताईए आजकल आप देख रहे हैं कि ये हम लोग का जीवन इतना तेजी से बढ़ रहा है कि बिना किसी गजट के कोई भी काम नहीं होता है चाहे वो मेरा मोवाइल हो या लेपटॉप हो या डेक्सटॉप हो किसी भी तरह से हम लोग उस पर आश्रित होते जा रहे हैं तो ये मेडम न लेपटॉप पर या डेक्सटॉप पर बैठा हुआ होता है तो उसको देखिये गौर से लगेगा कि वह सब काम चोर करके या तो स्क्रीन पर देख रहा है या अपने कीबोर्ड पर ध्यान देता है वह या भूल जाता है कि हमको बीच बीच में हमको पलक जपकना चाहिए य कि आदमी कहीं भी काम करे तो एक रूल अफ 24 है जिसमें तीन 20 आता है कि इसमें जदी आप कहीं भी किसी प्रिमिसेज में चाहे वह आप साइवर केफे हो या कोई आपका आफिस हो कॉर्परेट आफिस हो जहां आप लोग कम्पीटर पर काम कर रहे हैं वहां ये कोसिस करें क 20 मिनट काम करने के बाद हम लोग 20 सकेंड तक 20 फीट की दूरी पर देखें ये 320 जो है आपको Computer Vision Syndrome से बचा सकता है जिसमें होता है क्या कि आप आँक के आपका आँक का पलक बंद होगा और आपका आँक ड्राइ होने से बचेगा तो मेन काम है कि जदि आप दूर देखिएगा तो आटोमेटिकली आपका आँक पलक जपक देगा आँक बंद हो जाएगा और आपका आँक वेट ड्राइ होने से बचेगा इसलिए करके आप ये भी आदर डालिए कि जदि हम किसी Corporate Hospital में या घर पर या कहीं भी कंप्यूटर के सामने में काम कर रहे हैं लेप्टॉप के सामने या मोबाइल में तो कोसिस करें कि हर एक 20 मिनट के बाद अपके पलक को जपकाईए या ये आदर डालिए कि हम पलक हमेशा जपकते रहें जिससे कि मेरा आँक ड्राइ होने से बचे और जो ड्राइनेस से बीमारी होती है उसका हमको सामना नहीं करना परे और आपका आँक तंदूर्स रहेगा मेडम ने एक कोईशन और पूछा है कलर ब्लाइनेस के बारे में इसके बारे में मैं दूरदर्सन के दर्सकों की ये कहना चाहूंगा कि कलर ब्लाइनेस एक जेनेटिक डिशॉडर्स है इसका कोई इलाज नहीं है जदी कोई कलर ब्लाइन्ड हो तो हो सकता है कि उसका सीवलेंग उसके फेमिली मेंबर्स और भी कलर ब्लाइन्ड हो तो उनका विधिवत आप लोग आँके डॉक्टर से कराईए और कोशिज कीजिए कि वह व्यक्ति उस नोक्री में नहीं जाए जहां कलर ब्लाइन के आवज सकता है नहीं तो यह होगा कि उनके जान पर खत्रा बने रहेगी और जहां उनोक्री करते हैं वहां भी कुछ उनको दिकत का सामना करना पर सकता है इसलिए कलर ब्लाइन से गरसित ब्यक्ति अपने जॉब के बारे में हमेशा सोचे कि जहां जैसे हम लोग का सैनाम का टीनो विंग है उसमें जो लिए वाइट के आ जाता है कि हमारे कलर ब्लाइन परसन उसमें नहीं जाए पुलिस डिपार्टमेंट के आदमी उनमें भैकेंसी में रहता है इसलिए कलर ब्लाइनेस के ब्यक्ति जो है वह अपना जाच कराई रूटीनली और जदी पता चले तो कोशिस करें कि हमको ऐसा जॉब चुनना है जिसमें कलर की कोई बात नहीं हो क्योंकि इसका इलाज अभी तक अपने लोग के यहां संभव नहीं है सर आपने बहुत सारी बाते हमारे दर्शकों को बताई अब हम चाहते हैं कि आप हमें सीधे आई बैंक ले चलिए जहां हम देख पाये कि वहाँ पर किस तरीके से जो है नित्रदान किया जा सकता है और वहाँ पर सारी प्रक्रिया क्या है तो चलिए चलते हैं आई बैंक की तरफ तो दर्शकों इस वक्त हम है PMCH के आई बैंक में देखिए हमारे पीछे पुरा आई बैंक है यहीं पर जो आप नित्रदान करते हैं उनको सुरक्षित रखा जाता है तो डॉक्टर साब हमारे साथ है उनसे जानते हैं कि किस तरीके से जो आप नेत्रदान करते हैं उनको सुरक्षित रखते हैं तो डॉक्टर साब हमें बताए कि हमारी जो यह कीमती आखें उनको आप कैसे सलजो कर रखते हैं यहां पर? यहां धेर सारा मसीन दखी हुई है यहां फिरिज रखा हुआ है तो हम लोग आए को निकाल करके एक फिल्यूड होता है जिसको हम लोग कॉर्णिसॉल काते हैं उसमें हम लोग उसको रख देते हैं और यहां इसका इविल्यूशन क्या जाता है कि उस आँख की भीटिलिटी कि लिखनी यही अच्छी है किस आदमी को हम लोग लगा सकते हैं यहां को कि दियान में रखा जाता है और हम लोग का यह प्रिंस्पुल है कि जदि आँख डोनेट होके यहां आता है ईतै तो अपना में सम où कोशीघ करते हैं तो हम लोग हमेशा आप एक्षा करते हैं कि जितनी जल्दी हो सके 14 दिन के अंदर में आँख का परत्यारोपन सही आदमी को लग जाए बिलकुल तो डॉक्टर साहब जो लोग चाहते हैं कि उनकी आखे लग जाए उनकी आखों में रोशनी आ जाए तो नेत्रदान तो एक अलग चीज हो हैं लेकिन जो लोग नेत्र अपने ठीक करवाना चाहते हैं नेत्र लगवाना चाहते हैं वो लोग भी यहीं से जो है आकर आखे लगवा सकते हैं जी मेडम तो उसको हम लोग जो प्रस्षिस हैं जिसको हम लोग रिसिपेंट बोलते हैं उसको हम लोग यहां ऑपरेशन करके जो छोटी सी operation है, कुछ समय लगता है, painless है, इसमें किसी भी तरह की उनको दिकत नहीं होती है उनको हम लोग आँख में परतियारोपन करने के बाद, हम लोग follow-up करते हैं हो सकता है, कि जदि कोई काम-काजू आदमी हो, तो उनको 4-5 दिन एक सता रेस्ट में रहना परे पिल्कोल दर्शकों आपने देखा कि किस तरीके से यहां पर आँखों को सजो के रखा जाता है, सुरक्षुत रखा जाता है तो यह PM स्वेज का आई-बैंक है, और आप नेतरदान कीजिए ताकि यहां पर जादा से जादा नेतर पहुंचे और जादा से जादा लोगों को यहां से जो है नेतर प्रत्यारोपित किया जाए तो डॉक्टर साहब चलते चलते हमारे दर्शकों को बताईए कि क्यों वो नेतरदान करें और ये कितनी आसान प्रक्रिया है, इससे घबराएं नहीं, इसके बारे में हमारे दर्शकों को बताई। संतोस देता है आपको, ये समझने की बात है, और इसे दूर दूर तक, पेरी फेरी परी तक, आदमी को पहुंचाना है कि नेतरदान करें, इसलिए कहावत है, जीते जीते रक्तदान, मरने के बाद नेतरदान, ये महादान है, इसको कभी नहीं भूलें, और अपने परीजनों को, अपने आस्परोसियों को, अपने सभी जनों को ये वताएं, कि नेतरदान इतना बड़ा पुन्य का काम है, इसमें सब को आगे बर्चर कर भाग लेना है, और इस मिसन को भारत सरकार का ये मिसन, विहार सरकार के मिसन को सफल बनाना है, और आदमी के जीवन में उजाला भरना है, यही मेरा आप से निवेदन है, डर्श को अब वक्त हो चुका है आप से विदा लेने का, लेकिन जाते जाते मैं इतना जरूर कहूंगी, कि जिन आखों से आप इस दुनिया के खुबसूरती देखते हैं, उन आखों को किसी और को भी दीचे, अपनी मौत के बाद उनका दान कीजिए, ताकि वो भी अपने जिन्दिकी को खुशाली पूर्वक जी सके, फिलहार मुझे दीजे इज्वासत और हाँ, दूर दर्श बिहार के साथ अपना प्यार जरूर बनाए रखिए, नमस्कार